वाराणसी के ज्ञानवापी विवाद से जुड़ी पाँच अर्जियों पर इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई है। सुनवाई पूरी होने के बाद कोर्ट ने अपना जजमेंट रिजर्व कर लिया है। क्या पूरा मामला था और किस तरीके से आज कोर्ट में पक्ष रखा गया, इस बारे में बात करते हैं हिंदू पक्ष के वकील विजय शंकर रस्तोगी जी से। सर, क्या पूरा मामला था और आज कोर्ट में क्या हुआ?
देखिए, जो काशी में, वाराणसी में ज्ञानवापी परिसर में भगवान स्वयंभू विश्वेश्वर का ज्योतिर्लिंग मंदिर रहा है, उसको रिलीजियस एंटीपैथी के कारण औरंगजेब बादशाह ने सोलह के फरमान से तोड़ दिया था और उसके आंशिक स्थान पर एक विवादित ढांचा तैयार कर दिया था, जिसको मुसलमान मस्जिद की संज्ञा देते हैं। जबकि हिंदू पक्ष का ये कहना है कि once temple always temple temple जो है और ये स्वयंभू हैं। स्वयंभू तो प्राकृतिक रूप से वहाँ बसते हैं और स्वयं रिवील हुए हैं, इसलिए स्वयंभू है। उनको ना हटाया गया, ना हटाया जा सकता है। और जहाँ <clears throat> डीटी बैठता है the temple is the place of abode of the deity जो निवास स्थान है, इसीलिए उसको देवालय कहा जाता है। तो उसका रिलीजियस कैरेक्टर कभी चेंज नहीं हुआ। इस विषय को लेकर के वाद उन्नीस सौ इक्यानवे में फ़ाइल किया गया। उन्नीस सौ इक्यानवे में फ़ाइल करने के बाद मुस्लिम पक्ष के तरफ़ से अपना जवाब दावा दाखिल किया गया। इश्यू नंबर टू फ्रेम हुआ और यही फ्रेम हुआ कि क्या वाद section four places of worship act special provision act 1991 के सेक्शन फोर से बाधित है। ये सूट चलेगा या अबेट कर दिया जाए। इस पर दोनों पक्षों की सुनवाई हुई। लोअर कोर्ट ने हिंदू के पक्ष में फैसला किया कि यह बाधित नहीं होता, परंतु एक रिलीफ को डिलीट करने के लिए कहा, जिसमें कि मुसलमानों को सर्वदा के लिए वहाँ से हटाने का था। उसके विरुद्ध मुस्लिम पक्ष और हिंदू पक्ष दोनों ने सिविल रिवीजन फ़ाइल किया था डिस्ट्रिक्ट जज वाराणसी के यहाँ। डिस्ट्रिक्ट जज वाराणसी ने लोअर कोर्ट के आदेश को निरस्त करते हुए और यह कहा कि पहले यह तो तय करो कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को विवादित स्थल पर मंदिर था या मस्जिद था। ये ऐसे नहीं कहा जा सकता, कोई पक्ष कहता है कि मंदिर है, कोई पक्ष कहता है कि मस्जिद है। तो पक्षों के कहने मात्र से नहीं हो सकता, कोर्ट को एविडेंस लेकर के इसको तय करना पड़ेगा पहले कि ये मस्जिद है या मंदिर। अगर तय हो जाता है बाय एविडेंस, तब ये बात चलेगा या नहीं चलेगा, ये प्रश्न उठता है। इसलिए लोअर कोर्ट को डायरेक्ट किया कि पूरे ज्ञानवापी परिसर का साक्ष्य लीजिए और साक्ष्य लेकर के तय कीजिए, पहले ऑर्डर, स्पीकिंग ऑर्डर पास कीजिए कि ये विवादित स्थल का रिलीजियस कैरेक्टर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मंदिर का था या मस्जिद का था। तब इसके बाद इस पर सुनवाई होगी कि ये <clears throat> बार्ड बाय दैट सेक्शन है या नहीं। इसके विरुद्ध मुस्लिम पक्ष ने दो सिविल रेचिका मिसलेनियस सिविल रिवीजन जो है सॉरी रिट पिटीशन उन्होंने आर्टिकल 226 में किया था उन्नीस सौ अट्ठानवे में। वो 226 उनका मेंटेनेबल नहीं था क्योंकि जुडिशियल ऑर्डर के विरुद्ध आर्टिकल 227 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में रिट मेंटेनेबल होता है। इस पर आपत्ति उठाने पर उन्होंने उसको कन्वर्ट करने के लिए निवेदन किया, तो खैर वो कन्वर्ट हो गया और 227 में वह याचिकाएँ <clears throat> कन्वर्ट हो करके हियरिंग चल रही थी, विस्तृत बहुत हियरिंग हुई। हियरिंग के बाद आज और पिछली 11 तारीख को सुप्रीम कोर्ट के senior advocate Shri C S Vaidyanathan आए थे और <clears throat> सी एस वैद्यनाथन ही और श्री पराशरन, इन्होंने ही <clears throat> राम जन्मभूमि के केस में हिंदू पक्ष के तरफ से विस्तृत बहस किया था, जिस पर जजमेंट आया। उनको हम लोगों ने यहाँ बुलाया और वो विस्तृत उन्होंने बहस किया। आज भी आए थे, वो बहस किया और पूरे मामले पर जो है वो बहस के बाद पूरा मामला कंक्लूड हो गया। कोर्ट ने पिछली जो रिट याचिकाएं थी उनको और वर्तमान में जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे के आदेश के विरुद्ध दाखिल हैं उस पर भी सुनवाई आज हो गई। सारी रिट याचिकाएं जज रिजर्व फॉर जजमेंट हो गई हैं। अब जज साहब का पर निर्भर करता है कि कब वो फैसला देंगे।
सर, कुल कितनी याचिकाएं थी, कितनी अर्जियां थी जिन पर जजमेंट रिजर्व हुआ है?
चार तो रिट याचिकाएं थीं, एक पांचवी रिट याचिका दूसरे विषय के बाबत दाखिल कर दी गई थी, वो भी इसी से क्लब करते हुए, कनेक्ट करते हुए सब पर जजमेंट रिजर्व हो गया।
अच्छा, कुछ अर्जियों पर पहले ही जजमेंट रिजर्व हो गया था, आज कितनी पर हुआ?
आज पहले रिजर्व तो हो गया था, लेकिन ऑनरेबल कोर्ट ने जो है वो सुनने की इच्छा व्यक्त की कि सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट में श्री सी एस वैद्यनाथन आ रहे हैं हमारे कोर्ट में, तो मैं जो हर्ड हो गई हैं रिट याचिकाएं उस पर भी उनको सुनना चाहता हूं। तो आज कोर्ट ने उस पर भी उनको सुना और रिजर्व किया।
अच्छा सर, एक चीज़ ये भी है ना कि, कि जो पूरा ये मामला है तो आज किस किस पक्ष ने बात रखी अपनी?
दोनों पक्षों ने बात रखी। जो अंजुमन इंतजामिया मसाजिद के सीनियर एडवोकेट हैं श्री एच एस ए नकवी, उन्होंने बहस किया। यूपी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के अधिवक्ता हैं श्री पुनीत कुमार गुप्ता, उन्होंने अपना पक्ष रखा और <clears throat> हिंदू पक्ष के तरफ से Shri C S Vaidyanathan senior advocate, उनको असिस्ट कर रहे थे श्री योगेश्वरन जी जो सीनियर सुप्रीम कोर्ट के ही एडवोकेट हैं, उनके साथ वर्क करते हैं। और <clears throat> भक्तिवर्धन सिंह उन्होंने भी उनको असिस्ट किया। मैं स्वयं था। यहाँ के लोकल काउंसिल हमारे श्री अजय कुमार सिंह जी थे, अन्य अनेक अधिवक्ता थे, सुनील कुमार रस्तोगी। इस तरह से अनेक अधिवक्ताओं ने अपने पक्ष को न्यायालय के समक्ष रखा।
सर, अगर बहुत शार्ट में समझना चाहें तो आपकी तरफ से क्या दलीलें दी गई, मुस्लिम पक्ष की तरफ से क्या दलीलें?
देखिए, ये बहुत विस्तृत मामला है, बहुत विस्तृत मामला है और संक्षेप में यही कहा जा सकता है कि वो मंदिर था, तोड़ा गया, साक्ष्य उसका है कि तोड़ा गया, आधा तोड़ा हुआ स्वयं नंगी आंखों से वहाँ देखा जा सकता है।
नहीं, बहुत संक्षेप।
उसके नीचे जो आकृतियाँ हैं और जो खंडहर हैं, जो तहखाना है, इस स्वयं स्पीक कर रही हैं, लेकिन व्यक्ति के कहने से तो होगा नहीं। उसका जो साइंटिफिक एक्सपर्ट है वो एक्सपर्ट ओपिनियन अपनी दे, वो जाए मौके पर खुदाई करे, मौके को देखे, एक्सपर्ट सारे अपने मिल करके उसकी ये जो है वो रिपोर्ट करें कि क्या पहले यहाँ मंदिर था कि नहीं इस स्थान पर, और उसको तोड़ करके ये सुपर स्ट्रक्चर तो बनाया नहीं गया है मंदिर के स्थान पर। अगर ये बनाया गया है तो उसकी रिपोर्ट करें, तब ये मामला डिसाइड हो जाएगा। मुसलमान पक्ष का यह बराबर है कि यहाँ कभी नाम निहाज मंदिर था ही नहीं विश्वनाथ जी का, उनका शुरू से जो है वो मस्जिद ही चला आ रहा है और प्लेन ज़मीन पर उन्होंने मंदिर बनवाया, मस्जिद बनवाया। तो ये सुनिश्चित करना एक्सपर्ट का काम है और वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ही कर सकती है। तो जो ऑर्डर पास किया गया है वो सही है, उसमें कोई वो नहीं है। दूसरा, ये प्लेसेज ऑफ वर्शिप एक्ट की बाध्यता कहते हैं कि वो वो बाधित है, नहीं चल सकता। हम लोगों का कहना है कि सतयुग से अब तक भगवान वहाँ विराज रहे हैं, इसलिए वो टेम्पल है, टेम्पल था और टेम्पल रहेगा। इसलिए ये प्लेंट में जो बातें कही गई हैं उसके आधार पर सेक्शन फोर की कोई वैधानिकता उसके आड़े नहीं आती है। इस प्रकार से ये दोनों रिट याचिकाएं इनकी और ये चा, चारों रिट याचिकाएं खारिज होनी चाहिए।
अच्छा सर, ये दो हफ्ते का टाइम भी दिया है क्या वो डॉक्यूमेंट सबमिट?
दो हफ्ते डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए नहीं, जो प्रायर आर्गुमेंट किए जा चुके हैं उनके संबंध में अगर कुछ देना है, रिटर्न सबमिशन करना है तो उसके संबंध में रिटर्न सबमिशन कर सकते हैं।
तो अब जब जजमेंट आएगा तो पांचों याचिकाओं पर एक साथ?
पांचों याचिकाओं पर एक साथ आएगा।
बिल्कुल, तो ये हैं हिंदू पक्ष के वकील विजय शंकर रस्तोगी जी, जिन्होंने बताया कि जो पांचों अर्जियां थी उस पर जजमेंट रिजर्व हो चुका है और अदालत पांचों अर्जियों पर एक साथ अपना फैसला सुनाएगा। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।